आकाश में उड़ने लगता है, कभी वो चोरी जारी के दृश्य देखने लगता है, कभी कोई रूपवान पुरुष या रूपवान स्त्री के गले लगने लगता है। तो ये सब क्या है? इंद्रियाँ तो सो गई, लेकिन मन जग गया। तो मन जग गया और मन की उस सक्रियता में उसे जब जो कुछ अनुभव होता है वो अवस्था स्वप्न कहलाती है। तो चाहे निद्रावस्था हो चाहे स्वप्नावस्था, इन दोनों से उत्तम जो अवस्था कहलाती है चित्त की, हमारी आत्मा की, हमारे मन की, हमारी चेतना की, वो है जागरूक दशा। इसलिए कहा जाता है कि दुनिया सोवे साधु पोवे, कि जब दुनिया सोती है तो साधु पिरोता है, माला को पिरोता है, तब वो जाप करता है, अजपा जाप करता है, तब वो भगवान का भजन करता है। दिन दुनिया में चला जाता है पर रात वो प्रभु के नाम पर लगा देता है। रात के चार प्रहर होते हैं और दिन के भी चार प्रहर होते हैं। तो जैसा कि कहा जाता है, पहले प्रहर में सभी जगते हैं। पहले प्रहर में, जैसे कि अभी इस समय छह बजे सूर्यास्त हो रहा है, तो तीन घंटे का एक प्रहर हुआ, तो नौ बजे तक दस बजे तक सभी जगते हैं। दूसरे प्रहर में भोगी जगते हैं, दूसरे प्रहर में भोगी जगते हैं, तीसरे प्रहर में रोगी जगते हैं, क्योंकि उनको नींद नहीं आ पाती है फिर। पर चौथे प्रहर में योगी जगते हैं। वो सुबह चार बजे ही अपने जग जाया करते हैं, सुबह तीन बजे ही जग जाते हैं और अपने आत्म आराधना के लिए, अपने प्रभु आराधना के लिए आसीन हो जाया करते हैं। तो योगी के लिए तो चौथा प्रहर साधना का प्रहर माना गया है, यानी सुबह का पहला प्रहर, अल सुबह का जो पहला प्रहर है वो साधक उसमें साधना करते हैं, और जो मूर्छित होते हैं, प्रमादी होते हैं, वो सोए रहते हैं। तो चाहे आप, आप में से चाहे कोई व्यापारी हो, चाहे साधना के मार्ग में हो, यदि हम लोग सूर्योदय के बाद जगते हैं तो वो आदमी क्या तो धर्म आराधना करेगा, क्या प्रभु भजन करेगा। एक व्यापारी तो अगर सुबह आठ बजे जगता है, सात बजे जगता है, यानी जगो, थोड़े बहुत जरूरी कार्य अपने निपटाओ, साढ़े नौ बजे दुकान चले जाओ, तो प्रभु भजन क्या करेगा। इसलिए आज यदि कोई छात्र है और वो छात्र सात बजे स्कूल जा रहा है, वैसे ये बहुत अच्छी बात है, भारतवर्ष की सरकारों ने एक काम तो बहुत अच्छा किया है, कि स्कूलों का समय सुबह का रख दिया तो इस बहाने बच्चे भी जल्दी जग जाते हैं और उनके माँ-बाप भी जल्दी जग जाते हैं। अगर इसमें थोड़ा सा भी परिवर्तन कर दिया जाए और 10 बजे और 12 बजे की स्कूल बना दी जाए तो पूरा हिंदुस्तान सुबह 8 बजे तक सोया हुआ मिलेगा। हाँ, इसलिए चूंकि संडे को स्कूल नहीं होती तो संडे को बच्चे भी गए और उनके माँ-बाप भी गए। संडे को ये पूरा हिंदुस्तान, जिसको होली डे कहा जाता है, पवित्र दिन कहा जाता है, और लोग उस पवित्र दिन की शुरुआत कैसे करते हैं? सोए सोए, सोए सोए। आज अगर ईसाई लोग रविवार को महत्व देते हैं तो प्रत्येक ईसाई रविवार को चर्च जाता है। वो सप्ताह में 6 दिन नहीं जाते, पर रविवार को अवश्य जाते हैं, क्योंकि वो उनका होलीडे है, पवित्र दिन है। मुसलमान 6 दिन धर्म नहीं करेगा, पर शुक्रवार को अवश्य धर्म करेगा, वो उनका होलीडे है। मैं हिंदुस्तान वाले लोगों से पूछना चाहूँगा, भाई तुम्हारा कौन सा होलीडे है? 7 के 7 दिन यूं ही पड़े रहते हैं। अब ये तो अच्छा है कि अगर रविवार को हम अवकाश का दिन मानते हैं तो हमें उस अवकाश के दिन को जल्दी जग करके प्रभु आराधना के लिए बैठना चाहिए। जैसा कि बहुत अच्छी कहावत है, early rise and early to bed make makes a man healthy, wealthy and rich. कि तुम सुबह जल्दी सो, सुबह जल्दी उठो और रात को जल्दी सो। सुबह जल्दी उठो और रात को जल्दी सो। अगर हम ऐसा करते हैं तो बुद्धिमान भी होंगे, धनवान भी होंगे और स्वस्थ भी होंगे। तो जो लोग रात को देर तक जगते हैं और सुबह देर तक उठते हैं, वे लोग रुग्ण रहेंगे। जैसा कि कहा जाता है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो ड्राई स्किन के होते हैं, सूखी चमड़ी वाले। तो सूखी चमड़ी उनकी क्यों है? तो रहस्य ये बता देना चाहूंगा कि वो लोग रात को देर तक जगते हैं, इसलिए उनकी चमड़ी सूखी है। और दिन में जो लोग सोते हैं, इस वजह से भी उनकी चमड़ी सूखी है। तो रात सोने के लिए है और दिन जगने के लिए है, पर जो लोग दिन को भी सोने के लिए बना देते हैं और रात को देर तक जगते रहते हैं, उन लोगों की ड्राई स्किन रहती है, चमड़े की सौम्यता, सुंदरता उनकी कम हो जाया करती है।
क्योंकि शरीर का जो सर्कुलेशन है, शरीर की जो व्यवस्था है, वो दुष्प्रभावित हो जाती है और परिणाम ये निकलता है कि रात को देर तक जगने वाला व्यक्ति या तो वायु रोग से पीड़ित रहता है या कफ रोग से पीड़ित होता है तो कोई पित्त रोग से पीड़ित हो जाता है। शरीर की संतुलन व्यवस्था चरमरा जाया करती है। तो हम लोगों को समय पर सोना चाहिए और समय पर जग जाना चाहिए। रात को 10 बजे तक, साढ़े दस बजे तक सो जाओ और सुबह है सूर्योदय से दो घड़ी पहले, 48 मिनट पहले तक अवश्यमेव जग जाओ। देखो से चिड़ियाएं भी जग जाती हैं, मुर्गे भी जग जाते हैं, गाय भैंस भी जग जाते हैं, पर हम इंसान फिर भी सोने की प्रवृत्ति बनाए रखते हैं। महावीर तो जागरूकता पर सबसे ज्यादा जोर देते हैं और चाहते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति जागरूकता के साथ जिए। साधक अपने साधना मार्ग के प्रति जागरूक हो, व्यापारी अपने व्यापार के प्रति जागरूक हो, भोजन पकाने वाली महिला भोजन के प्रति जागरूक हो, विद्यार्थी विद्या अर्जन के प्रति जागरूक हो। हम सब लोग अपने अपने कार्य, अपने अपने कर्तव्य, अपने अपने लक्ष्य के प्रति जागरूक हों, क्योंकि जागरूक होकर, अप्रमत्त होकर ही हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। अगर प्रमाद के साथ, आलस्य के साथ यदि हम एक महिला खाना बनाएगी तो क्या होगा? खाना बिगड़ जाएगा। और जागरूकता पूर्वक यदि एक महिला अपना खाना बनाएगी तो खाना बिल्कुल सही सुव्यवस्थित बनेगा। ऐसे ही यदि कोई व्यक्ति व्यापारी है और व्यापार को यदि जागरूकता पूर्वक कर रहा है तो हानि की संभावना ही नहीं है। यदि आपने अपने जेब में अपने पैसे जागरूकता पूर्वक रखे हैं तो गिरने की संभावना ही नहीं है। और बेहोशी के साथ आलसी होकर के अगर रखा है तो कहीं भी गिर सकते हैं। और साधक यदि साधना के मार्ग के प्रति, अपने आत्मभाव के प्रति अगर जागरूक नहीं है तो वो फिर साधना कैसे करेगा? आत्मभाव को कैसे संजो कर रखेगा? साधक का तो खाते पीते उठते बैठते आत्म जागरूक रहना चाहिए।
ये आत्मभाव से क्या सेंस है?
स्वयं के कल्याण का भाव यही व्यक्ति का आत्मभाव है। स्वयं के आत्म प्रदेशों के प्रति जागरूक रहना कि मेरे भीतर जो तत्व समाया हुआ है, जो चैतन्य तत्व समाया हुआ है, मेरी धारा उसके साथ जुड़ी हुई रहे, मैं अपने आप को भूल ना जाऊं, इसी को कहते हैं आत्मभाव। स्वयं को भूल करके व्यक्ति दुनिया में जी रहा है, जैसा कि हम कहते हैं भर्तृहरि, तो भर्तृहरि ने अपनी पत्नी को महत्व दिया, स्वयं को भूल गया।
तो अपने आप को जो याद रखना है, स्वयं की जो स्मृति है, स्वयं के प्रति स्वयं की जो सचेतनता है, इसको हम कहेंगे आत्म भाव, स्वभाव, निजत्व का भाव, चैतन्य भाव, इसका नाम है आत्मभाव। तो हमारे भीतर जो अस्तित्व समाहित है, जीवित अस्तित्व, जीवन नामक जो तत्व हमारे भीतर समाया हुआ है, जो प्राण ऊर्जा हमारे भीतर समाई हुई है, उसको याद रखना, इसी का नाम सचेतनता है, अवेयरनेस है। यही अवेयरनेस, यही जागरूकता हम लोगों को आगे बढ़ाती है। खासतौर पर यदि किसी भी व्यक्ति को अहिंसा का पालन करना है तो बगैर जागरूकता के वह अहिंसा का पालन कैसे कर पाएगा? ठीक है, वो पानी छान कर पी लेगा या वो रात्रि भोजन नहीं करेगा, लेकिन किसी के दिल को ठेस ना पहुंचे, हमारे द्वारा किसी की निंदा और आलोचना ना हो जाए, हमारे द्वारा बेहोशी दशा में एक मक्खी भी ना उड़ाई जाए, ये सब बातें तो तभी संभव है जब कोई व्यक्ति अप्रमत्त और आत्मजागरूक होगा, प्रज्ञाशील होगा। तो साधक अपने आप में एक तपस्वी होता है, आतापी होता है, पर वो तपस्वी किन तत्वों को जीता है? एक तो स्मृति को, कि वो सत्य के प्रति, निर्वाण तत्व के प्रति, अपनी अंतरात्मा के प्रति अपनी स्मृति को जोड़े रखता है, इसलिए वह तपस्वी होता है। दूसरा, वह प्रज्ञाशील होता है कि अपनी प्रज्ञा को, अपनी बुद्धि को निर्वाण तत्व के प्रति, सत्य की प्राप्ति के प्रति, आनंद की प्राप्ति के प्रति सदा जागरूक रहता है। दया और करुणा को कोई भी व्यक्ति कैसे जी पाएगा? वह तभी जी पाएगा जब उसके प्रति जागरूकता होगी, नहीं तो निमित्तों को पाकर वह भले ही दयाशील हो जाए, पर स्वयं के निज स्वभाव में वह दया और करुणा को नहीं जी पाएगा। उसका जीना तभी संभव है जब हम लोग जागरूकता अपने भीतर रखेंगे, आत्म जागृति। तो दुनिया में जितने लोग आलसी हैं, उन लोगों के लिए भगवान का संदेश है कि अपने आलस्य का त्याग करो, अपने प्रमाद का त्याग करो और अपने कर्तव्य कर्म के प्रति दृढ़ श्रद्धा के साथ पुरुषार्थ करो।
जैसा कि मैंने कहा कि प्रमाद मृत्यु है और अप्रमाद अमरता का मार्ग है। अप्रमाद अमरता का मार्ग है। तो ये वो मार्ग है जो हमें परम सत्य की ओर ले जाता है, परम कैवल्य की ओर ले जाता है, परम मुक्ति और निर्वाण की तरफ ले जाता है। ये अप्रमाद दशा लाने पर ही हम लोग अपूर्व करण गुण स्थान की तरफ बढ़ पाते हैं। इसे हम यों समझें, कहते हैं कि भगवान के पास कुछ शिष्य बैठे हुए अपने काष्ठ पात्र पर रंग रोगन लगा रहे थे, अलग-अलग तरह की बेल बूटियां बना रहे थे, आपस में बातें कर रहे थे। कोई कह रहा था मैं अमुक गांव गया था, अमुक गांव का रास्ता बड़ा सुंदर है। कोई कह रहा था उस गांव के दाता बड़े सुंदर हैं। कुछ कह रहा था अमुक गांव तो इतना गंदा है कि दुर्गंध ही दुर्गंध आती है। कोई कह रहा था मैं अमुक गांव गया, वहां के रास्ते बड़े पथरीले और कंकरीले हैं। कोई कह रहा था उस गांव में भूल कर भी मत जाना, वहां पर कोई रोटी भी नहीं देता है। कोई कह रहा था मैं अमुक गांव गया, वहां के तो लोग भी बहुत अच्छे हैं, रास्ता भी बहुत अच्छा है, लोग वहां पर संतजनों का मान सम्मान भी खूब करते हैं, तुम उस गांव में बहुत जाना। तो अलग-अलग तरह की बातचीत में, अलग-अलग तरह के क्रियाकलाप में सब लगे हुए थे। भगवान दूर बैठे हुए उनकी बातों को सुन रहे थे और सुनते सुनते ही भगवान मुस्कुराए और केवल इतना सा ही कहा, भाई लोगों, तुम लोग किस गांव की बात कर रहे हो, किस सुंदरता की बात कर रहे हो, किस यात्रा की बात कर रहे हो, किस पर रंग रोगन कर रहे हो, जरा सोचो कि तुम यहां पर क्या करने आए थे और क्या करने लग गए। सोचो कि तुम यहां क्या करने आए थे और क्या करने लग गए। तुम यहां आए थे मुक्ति के लिए।